हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और आज आपके साथ बात करने वाले हैं आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम जिसका नाम है मंथली लव राशिफल। प्रिय साथियों, ये मंथली लव राशिफल है april 2024 का। तो आज हम इस मंथली लव राशिफल के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे कि आप जो हमारे मकर लगन राशि के जातक हैं उनका april 2024 में अगर उनका कहीं लव अफेयर है या वो कहीं लिव इन रिलेशन में है तो उनकी कैसी, उनको किस प्रकार के रिजल्ट्स मिलेंगे, उनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, किस प्रकार के रिजल्ट्स उनको इस april 2024 में ग्रहों के द्वारा मिलने जा रहे हैं, इस पर चर्चा करेंगे। या फिर अगर आप विवाहित हैं तो आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, और अगर आप विवाहित होते हुए भी कहीं आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो उनके हालात कैसे रहेंगे, उनको आप एंजॉय कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ग्रह आपका कितना सहयोग देंगे उसमें, कितना नहीं करेंगे, इसको लेकर के भी बात करेंगे। और एक बात करेंगे आपसे अंत में कि अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आ चुके हैं अपने उस पर्सन से आपका जिसके साथ पहले कभी था, अब कोई नहीं रहा, तो आगे अब कैसे स्थिति रहने वाली है आपके लिए, उसको लेकर के भी हम ग्रहों के आधार पर आपसे बात करेंगे। और सबसे पहले बात करेंगे कि जो मकर लगन राशि के हमारे सिंगल जातक हैं, यानी कि जो सिंगल जातक हैं, अगर आप, अब बहुत से लोग ये पूछते हैं कि अगर हमारा तलाक हो गया है तो हम क्या सिंगल में हैं या किस विवाहित में माने जाएंगे। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहते हैं कि अगर व्यक्ति का तलाक हो गया है, डिवोर्स हो गया है, तो फिर वो सिंगल में ही आ गया, सिंगल की कैटेगरी में ही माना जाएगा। तो यहां पर सिंगल वो भी हैं और सिंगल वो भी हैं कि जिनका कोई मित्र अभी तक नहीं बना या जिन्होंने बनाना नहीं चाहा, अभी तक आपकी रुचि नहीं रही, ऐसा आपने कोई विचार नहीं आया दिमाग में, या फिर ऐसा भी है कि विचार भी आया, सब कुछ हुआ लेकिन बात नहीं आगे बढ़ पाई, या बढ़ी लेकिन बीच में खत्म हो गई, वगैरह वगैरह, बहुत सारी चीजें होती हैं। <clears throat> लेकिन फाइनली आप सिंगल हैं। अगर आप सिंगल हैं मकर लगन राशि के हमारे मित्र, तो उनके लिए बताना चाहेंगे कि ये महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, आपके विचार कैसे रहेंगे और किस बात को लेकर के कि यदि आप भी अपने मन में किसी के प्रति कोई प्यार मोहब्बत रखते हैं, किसी के साथ रिश्ता कायम करना चाहते हैं, किसी को अपना मित्र बनाना चाहते हैं, और इन बातों को लेकर के ही अगर आपके दिमाग में उथल पुथल चल रही है तो हम काफ़ी हद तक कोशिश करेंगे कि ग्रहों के आधार पर आपका वो मार्गदर्शन करके उस उथल पुथल को दूर कर सकें, जो भी टर्मोइल आपके माइंड में है। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि आप जो सिंगल जातक हैं इस माह, देखिए, आपका जो विचार है वो एक तारीख से लेकर एक तारीख से ही लेकर के मान के चलते हैं हम, एक अप्रैल से या तीस अप्रैल तक का है ये मंथली लव राशिफल। तो इस महीने में विशेष रूप से चौबीस तारीख तक, चौबीस तारीख तक जो है वो आप बड़े रोमांटिक मूड में रहेंगे और विचार आपके, बस रोमांस आपके ऊपर छाया रहेगा आपके दिल और दिमाग पर। और जो ये रोमांस छाया रहेगा ये एवं ही नहीं, मतलब फिजूल में ही नहीं छाया रहेगा। कुछ चीजें ऐसी होंगी, कुछ एक्सपीरियंसेस ऐसे होंगे कि जिसकी वजह से आपके ऊपर इस प्रकार का प्रभाव बना रहेगा और आपके विचार ऐसे बने रहेंगे और आप बहुत कुछ आगे आने वाले समय के लिए, फ्यूचर के लिए बहुत कुछ आपके दिमाग में चलेंगी चीज़ें, बहुत कुछ सोचेंगे, विचार करेंगे कि कैसा होना चाहिए, कैसा करेंगे, अगर ऐसा होता है तो आप कैसा करेंगे। ये सब चीज़ें बहुत चलने वाली हैं। कुल मिलाकर के जैसा मैंने कहा कि बहुत ही रोमांटिक मूड में रहेंगे आप, आपके अंदर पूरा रोमांस भरा रहेगा रोम और बहुत ही आप उस मित्र को लेकर के जिसको आप पसंद कर रहे हैं या कर चुके हैं, उसको लेकर के भी आपकी जो पसंद है उस पर भी आप फक्र करेंगे, उस पर भी आप प्राउड फील करेंगे कि, कि भाई जो मेरा मित्र बना है, मेरे लिए जो मेरा मित्र है वो बहुत ही अच्छा है, मुझे रब ने बहुत एक अच्छा मित्र दिया है। और प्रिय साथियों, आपसे मैं बताना चाहूँगा, इतना तो देखिए ठीक है, सोच विचार तो अच्छी बात है अपने मित्र को लेकर के, लेकिन क्या है कि यहाँ पर माह के उत्तरार्ध में जाकर के, माह के उत्तरार्ध में जाकर के कुछ ऐसा चीजें हैं कि आप इमोशनली जो भी विचार आपके दिमाग में आ रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छी है, अपने मित्र को लेकर के मित्रता बढ़ेगी और आपका मित्र भी आपको बहुत अच्छे ढंग से रेस्पॉन्ड करेगा। ये एक ऐसा समय है, मैं अगर आपसे कहूं कि आपके अपने रिलेशनशिप जिसको आप स्टार्ट करना चाहते हैं, ये डे वन से ही इतनी मजबूत हो सकती है। लेकिन आपको मैं एक बात को लेकर के थोड़ा सा सावधान भी यहां पर करना चाहूंगा मकर लगन राशि के जो सिंगल जातक हैं, कि माह के उत्तरार्ध में जाकर के जो मैं कहने जा रहा था वही बात अब मैं उसको पूरा करूंगा कि माह के उत्तरार्ध में जाकर के कुछ ग्रहों की ऐसी स्थिति भी बनने जा रही है प्रिय साथियों कि आप देखिए, कोई भी कार्य जो होता है, जरा थोड़ा कहने में हम भी थोड़ा संकोच कर रहे हैं, कोई भी कार्य जो होता है अगर स्टेप बाय स्टेप किया जाए तो उसका कुछ अलग ही आनंद होता है और एक लिमिट के अंदर रह करके किया जाए, सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाए तो अच्छा रहता है। लेकिन उत्तरार्ध में जाकर के आप कहीं इतने ज़्यादा एक्साइटेड या इतने ज़्यादा क्या कहते हैं भावुक, इमोशनल ना हो जाएं कि आप सारी चीज़ों को भूलते हुए और सारी हदें पार कर दें। कुछ इस प्रकार का भी योग ग्रहों की ओर से बना हुआ है, तो आपको भी और आपके मित्र को भी ये चीज़ें थोड़ा सा इन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए और इस बात को समझना चाहिए कि लाइफ जो है लाइफ को एंजॉय करने के भी बहुत तरीके होते हैं अपने अपने ढंग से। तो आप जहां तक हम समझते हैं, आप हमारी इस बात पर जरूर ध्यान देंगे। और मैंने जैसा कहा कि ये महीना जो है अप्रैल का आपके लिए है। आप अपनी इस रिलेशनशिप को जितना मजबूत चाहें बना सकते हैं, ये सारा कुछ आप पर निर्भर करेगा। और आपका, मैंने जैसा कहा भी है कि मित्र भी आपको सपोर्ट देगा पूरा, मित्र की ओर से भी कोई किसी प्रकार की कमी आपको नहीं जा लगेगी। और महीने के अंत में जाकर के तो इसके कुछ और ही परिणाम आपको देखने को मिलेंगे जो बड़े सुखद होंगे। लेकिन अभी विवाह अगर आप करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो अभी ये विवाह करने में तो समय है, अभी तो योग नहीं है विवाह का, तो अभी तो आपकी ये मित्रता ही अगर आप चाहते हैं तो बन सकती है। ये समय है, ग्रहों की ओर से पूरा आपको सहयोग है मकर लगन राशि के जातकों को। आगे बात करेंगे कि भाई अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में ऑलरेडी हैं या आपका लव अफेयर चल रहा है पहले से ही। प्रिय साथियों, मैं आपसे ये भी बताना चाहूँगा कि अगर आपका लव अफेयर भी चल रहा है या आप लिव इन रिलेशनशिप में भी हैं तो वो भी बड़ा सुखद अनुभव आप करने वाले हैं इस महीने में। बहुत ही सुखद अनुभव रहेगा और बड़ी प्रोग्रेस होगी आपके रिलेशनशिप में। मकर लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, चाहे आप फीमेल हैं चाहे मेल हैं, आप जिसके भी साथ प्रेम प्रसंग में हैं बहुत उसका आनंद लेंगे। आनंद की अनुभूति भी आपको खूब अच्छी ढंग से होने वाली है और आपको ऐसा भी महसूस करेंगे, आप ही नहीं महसूस करेंगे, आपका मित्र भी महसूस करेगा कि भाई धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है तो यहीं पर है। मतलब इस इस रिलेशनशिप में आप इतने ज़्यादा एक दूसरे के करीब आएंगे और इतने ज़्यादा एक दूसरे को आ, क्या कहना चाहिए, आ, आप भावनाओं में इतने दोनों एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, भावनात्मक रूप से जुड़ जाएंगे, जिसको कहते हैं ना कि भाई एक आगे तक चले जाना, तो वही चीज़ है यहाँ पर। आप जो हैं, और कहीं आप, मैंने आगे तक की बात की है तो आगे की बात में मैं आपको एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप कोई छोटी मोटी यात्रा का भी प्लान कर सकते हैं कि भाई चलिए कहीं पिकनिक पर निकलते हैं, कहीं टूर लगा करके आते हैं, ऐसा भी आपका प्रोग्राम बन सकता है। कहने का भाव यह है कि ये अप्रैल का महीना आप मकर लगन राशि के जो जातक हैं भरपूर आनंद लेने वाले हैं, भरपूर एंजॉय करेंगे अपने मित्र के साथ अपनी लव लाइफ। आगे बात करते हैं कि वैवाहिक जीवन आपका कैसा रहेगा। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए आपका वैवाहिक जीवन जो है वो एक तारीख से लेकर के और विशेष रूप से तेईस तारीख तक, तेईस तारीख तक जो है वो थोड़ा सा सामान्य से मध्यम के बीच में रहेगा, मिला जुला जिसको कह सकते हैं हम। मतलब वैवाहिक जो जीवन का जो आनंद है वो आपको मिला जुला ही प्राप्त होगा ओवरऑल। अब एक तारीख से तेईस तारीख आ गई तो तकरीबन पूरा महीना ही हो गया, तो सामान्य से मध्यम मान के चलिए, इतना सुख आपको इस माह मकर लगन राशि के जातकों को प्राप्त होने जा रहे हैं। अब आगे बात करेंगे कि अगर आप विवाहित हैं, साथ में आपका कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पहले से चल रहा है तो उसके हालात कैसे रहेंगे, या इस माह भी कुछ ऐसी संभावना है कि आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स कहीं बने। तो मैं आपसे बताना चाहूंगा प्रिय साथियों कि देखिए, इस महीने आप मकर लगन राशि के जातकों का अगर पहले भी कहीं से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो उसको आप इतना अधिक मात्रा में एंजॉय नहीं कर पाएंगे, ऐसा ग्रहों की ओर से संकेत है। बस इतना ही आप उसको रख सकते हैं कि भाई जो नॉर्मल एक रिलेशन होते हैं सामान्य रूप से उसको आप कैरी कर सकते हैं। और अगर ये प्रश्न आए कि भाई शादीशुदा हैं तो क्या इस महीने कहीं हमारा कोई ऐसा चांस है, पहले तो कभी नहीं था एक्स्ट्रा मैरिटल, क्या इस महीने कुछ ऐसा है, क्योंकि हो सकता है कहीं से आपको कुछ इस तरीके के संकेत मिल रहे हों किसी के द्वारा, तो आपको मैं कहना चाहूँगा कि इस महीने अगर आप कोई कोशिश करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्ति के योग नहीं है आपके लिए। अंत में मैं आपसे बात करूंगा कि जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं उनके विषय में कि भाई आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं तो आपकी स्थिति कैसी रहेगी, उस अप, जो आपका वो पर्सन है जिसके साथ आपका कभी अच्छा एक बना हुआ था सब कुछ रिलेशन, लेकिन आज की डेट में कहने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं कह सकते आप, ये भी नहीं कह सकते आगे कैसी रहेगी, क्या हालात रहेंगे, क्या आपका वो मित्र आपके पास दोबारा आएगा या नहीं आएगा, अभी आप कुछ भी कहने की पोजीशन में नहीं होंगे। लेकिन इतना जरूर है कि आप अपने उस मित्र की यादों में इतना डूबे हुए रहेंगे, इतना खो खोए हुए रहेंगे और पल पल उसको याद करेंगे, उसकी बातों को याद करके आपको एक अलग ही अनुभूति होगी। तो साथियों, मैं आपसे ये और बताना चाहूंगा कि देखिए, ये सारा जो चीजें चलने वाली हैं इस महीने आपके दिल और दिमाग में जो हावी रहने वाली, आपकी पूरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि आप भी अपने उस मित्र से किसी ना किसी तरह कैसे भी हो संपर्क हो, और अगर संपर्क एक बार हो जाता है तो फिर बाकी की सारी बातों को आप अपने ढंग से उनको कन्विंस करने की कोशिश करेंगे और आप भी पूरा कॉन्फिडेंट रहेंगे इस बात को लेकर के कि आप अपने मित्र को काफ़ी हद तक कन्विंस कर पाएंगे और अपने अकॉर्डिंग जो भी आप उनसे चाहते हैं वो भी इतना आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होगा। और ये कॉन्फिडेंस जो है, देखिए कॉन्फिडेंस होना कोई गलत बात नहीं होती, बस ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए, जरूरत से ज्यादा।
अब मैं आपको बता देता हूं कि जो आपकी सोच है और उसके सोच के हिसाब से अगर आप कुछ एफर्ट कर रहे हैं या करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या आएगा आपका जो वो पर्सन है उसकी ओर से। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि आपके पर्सन की ओर से भी आपको एक तरीके से 23 तारीख से पहले पहले तो उसकी स्थिति काफी ठीक रहेगी, उनकी तरफ से कुछ अच्छा रेस्पॉन्स मिल सकता है, या ये भी कह सकते हैं कि कुछ इस तरीके के संकेत आपको मिल जाएं, बातचीत ना हो आपकी, आमना सामना ना हो, लेकिन उनकी ओर से कुछ ऐसी इंडिकेशंस आपको मिल जाएं जो इंडिकेशंस के आधार पर ही आप काफी कुछ एक तरीके से, इंडिकेशंस में भी तो कई बार रिप्लाई होता है ना, उन चीज़ों के पीछे भी तो आंसर होता है, तो कुछ इसी प्रकार की संभावना यहाँ पर बन रही है। लेकिन आपसे ये बताना चाहेंगे कि 23 से पहले पहले जो भी एफर्ट आपने करने हैं तरीके के साथ करके इस तरीके के रिजल्ट्स की प्राप्ति आपको हो पाएगी या होने की संभावना है। 23 तारीख के बाद अगर आपने कुछ इस प्रकार का करने की कोशिश की तो यहाँ पर कुछ संबंध जो हैं आपकी बिगड़ भी सकते हैं या आपके लिए कुछ एडवर्स रिजल्ट्स भी आपको मिल सकते हैं 23 तारीख के बाद से, 23 अप्रैल से लेकर महीने के अंत तक आपके मित्र की ओर से। इस बात को लेकर के जरूर आपको मैं सावधान करना चाहूंगा। 23 के बाद इस तरीके का कोई स्टेप आप ना बिल्कुल ना लें, क्योंकि फिर परिस्थितियां बदल रही हैं, ग्रहों की स्थितियां चेंज हो रही हैं, तो उसका फिर जो है आपको निगेटिव रिजल्ट मिलने की ज़्यादा संभावना है। तो ये था आप मकर लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका मंथली लव राशिफल अप्रैल 2024 का। साथियों, आपको ये अगर चर्चा पसंद आई, ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करेंगे तो दूसरे लोग भी इस जानकारी का लाभ ले सकेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे भी सब समय रहते हुए विद नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए बेल आइकन भी आप जरूर प्रेस कर दीजिए। तो साथियों, अब इसी के साथ अपने इस कार्यक्रम का समापन करना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेना चाहेंगे इजाजत। आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।